अगर अन जाने में भी हो गया तो भी उसका महा पुन्य मिलता है अज एक आदसी ब्रत की महिमा को सुनाते हैं और इस ब्रत की महिमा के बाद हम आपको पुत्रदा एक आदसी की ब्रत कथा एबं शुभ महुर्थ बताएंगे भक्त राजारुकमांगद जी जो थे वे एकादसी के एकादसी को बहुत मानते थे उनका जो बाग था वो अनेक प्रकार के सुन्दर फूलों की उत्तम शुगंध से भरा हुआ था इससे प्रभावित होकर श्वर्ग की अपसराएं भी उनके बाग में घूमने आती थी दैब जोग से एक दिन एक अपसरा के पैर में बैगन का काटा चुप गया जिसके कारण से उसका पुन्य छिन हो गया वह उरकर स्वर्ग को न जा सकी बाग में ही रह गई जब सुबह हुआ तो मालियों ने आकर समाचार सुनाया एक अपसरा बाग में परी हुई है तो रुकमांगत जी बाग में आये अपसरा को चिंतित देखकर राजा ने पूछा कि तुम्हें सुखी करने का क्या उपाय किया जाए तब अपसरा ने कहा कि कल जिसने एकादिशी का ब्रत किया हो वह हाथ में जले कर अपने ब्रत के फल का संकल्प करके मुझे दे दे तब मैं अपने लोग को जा सकती हूँ राजा ने कहा कि ब्रत करना तो दूर मेरे नगर में तो एकादिशी का कोई नाम ही नहीं जानता है तब अपसरा ने कहा कि अन जाने में भी अगर कोई भूखा रह गया हो उसे ही लाकर संकल्प करा दो उसी के फल से मैं चली जाऊंगी और किर्तग होकर सदाप का गुनगाऊंगी राजा ने अपने नगर में धीडोडा पिटबाया कि कल जिसने अनजल ग्रहन नहीं किया हो वह दरबार में आये उसे इनाम मिलेगा इसे सुनकर एक बनिये की दासी आई जिस बिचारी को बिना अपराद के ही बनिये ने मारा था इससे ओह गलानी बस दिन रात भूखी प्यासी और जागती ही रह गई थी राजा ने उसी से ब्रत का संकल्प करा दिया अपसरा उरकर अपने लोग को चली गई एक आदसी ब्रत की ऐसी अपार महिमा को देखकर राजा ने विचार करके यह घोशना की कि मेरे राज में सभी को ब्रत करना अनिवार्ज है यदि कोई अनखाएगा तो उसे बांध कर मार डाला जाएगा इसके प्रभाब से राजा रुकमांगद के राज में भाब और भक्ती का बहुत बरा प्रशार हुआ तो आईए अब पुत्रदा एकाच्षी हिंदु धर्में ब्रतों में सभ से महत्पुर्ण एकाच्षी का ब्रत होता है पौस मास में सुकल पक्ष को परने वाली एकाच्षी जिसे पुत्रदा एकाच्षी के नाम से जाना जाता है इस दिन भगवान विष्णु की बिधिविधान से पूजा की जाती है, माननेता है कि पुत्रदा एकाची का ब्रत रखने वालों की भगवान विष्णु सभी मनो कामनाय पूरे करते हैं, संतान प्रापति की कामना के लिए इस ब्रत को उत्तम मना जाता है, इस शाल समापती है 24 जनवरी रभी बार रात 10 बज के संतान मिनिट पर पारण का समय है 25 जनवरी को शुमबार को शुबह 7 बज के 13 मिनिट से 9 बज कर 21 मिनिट जोतिस जोतिस आचार्ज के अनुशार संतान कामना के लिए इस दिन भगवान क्रिस्न के बाल सो रुप की पूजा की जाती है इस दिन सुबह पती पतनी को साथ में भगवान क्रिस्न की पूजा करना करना चाहिए उन्हें पीले फल तुलसी पीले पुष्प और पंचामरित अधियर पीड करना चाहिए इसके बाद संतान गोपाल मंत्र का जाप करना चाहिए मंत्र जाप के बाद पती पतनी को साथ में प्रसाध ग्रहन करना चाहिए एक आदसी के दिन भगवान सिर्किश्न को पंचामरित का भोग लगाना शुभ माना जाता है और पुत्रदा एक अट्सीब्रध की कथा सुनाते हैं कथाओं के अनुसार ब director वटी राज में सुके तुमान नाम का राजा राजिकरता था उसकी मतनी सभिय था राजा के पास सब कुस्ता सिर्फ संतान ही ती एस में राजा और रानी उदास और चिंतित रहा करते थे राजा के मन में पिंडदान की चिंता सताने लगी ऐसे में एक दिन राजा ने दुखी होकर अपने प्रान लेने का मन बना लिया कि मैं जिंदाब नहीं रहूंगा हाला कि पाप के डर से उसने विचार त्याग दिया राजा का एक दिन मन राजपाट में नहीं लग रहा था जिसके कारण वह जंगल की ओर चला गया राजा को जंगल में पक्षी और जानबर दिखाई दिये राजा के मन में बुरे बिचार आने लगे इसके बाद राजा दुखी होकर एक तालाब के किनारे बैठ गए तालाब के किनारे रिशी मुनियों के आस्रम बने हुए थे राजा आस्रम में गए और रिशी मुनी राजा को देखकर परसन हुए उन्होंने कहा कि राजन आप अपनी इक्छा बताएं राजा ने अपने मन की चिंता मुनियों को बताई राजा की चिंता सुनकर मुनि ने कहा कि एक पुतरदाय काथसी है मुनियों ने राजा को पुतरदाय काथसी का ब्रत रखने को कहा राजा वे उसी दिन से इस ब्रत को रखा और दो आदिसी को इसका विधी विधान से पारन किया इसके फल सुरूप रानी ने कुछ दिनों बाद गर्वधारन किया और नौ माह बाद राजा को पुत्र की प्राप्ति हुई तो बोलिए जैसरी हरी विश्णू